नमस्कार दोस्तों, Morning Visualization Exercise में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपकी लाइफ में वो परिणाम कम आ रहे हैं जो कि आप चाहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप अपने माइंड को negatively प्रोग्राम कर रहे हैं। दोस्तों, सुबह का समय ऐसा समय होता है जिस समय हमारा मन शान्त होता है और हमारा माइंड अलफा स्टेट में होता है। इस स्टेट में हम अपने माइंड में जो भी message register करते हैं वो हमारी reality बन जाती है। क्योंकि हमारा माइंड imagination और reality में अंतर करना नहीं जानता। इसलिए visualization एक ऐसी तकनीक है जिसके सहारे हम अपने माइंड को अपने वांचित पड़िनाम के लिए program कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। आराम से बैठ जाएं। आप चाहें तो आराम कुर्सी पे बैठ सकते हैं। या फिर पालती मार कर जमीन पर बैठ जाएं। रीड सीधी रखनी जरूरी नहीं है। एक गहरी सांस अंदर एन। और धीरे से बाहर पूरे शरीर को धीला छोड़ते हुए। एक और गहरी सांस अंदर और धीरे से बाहर पूरे शरीर को धीला छोड़ते हुए। अपनी चेतना को अपने सांसों के उपर लगाएं। और जो जो आप अपने सांसों के साक्षी बन रहे हैं। त्यों त्यों आपका मन शांत होने लगा है। आपका मन विचार शूनी हो रहा है। आसपास की आवाजों को सुने। ये आवाजें आपके विश्राम को और अधिक गहन कर रही है। और अब ये समय है अपने भविश्य का निर्मान करने का। ये वक्त है जिस समय की हम अपनी रियालिटी को खुद क्रियेट करेंगे। by means of imagination and visualization. इकार गहरी सांस अंडर इन and slowly breathe out relaxing your whole body, every cell, every tissue and every nerve of your body is becoming loose, limp and totally relaxed. Allow every fiber of your body to expand, every muscle of your body to loosen and every nerve of your body to be in a state of relaxation. अब आप देखना शुरू करें कि आप किसी पार्क में बैठे हैं और पूरी तरह से रिलाक्स कर रहे हैं। यहीं आपके सामने आपका कोई role model खरा है। वो role model जैसी कि physics या health आप चाहते हैं। यह कोई film star हो सकता है। यह कोई खेल की personality हो सकता है। यह कोई fitness trainer हो सकता है। अब आप अपने आपको भी उसी तरह से देखना शुरू करें। आपकी body पूरी तरह से fit हो चुकी है। जो भी extra fat आपकी body पे था वो सब जा चुका है। और आपकी body fit है, toned है और पूरी तरह से smart दिख रही है। आपका blood pressure बिलकुल normal है। आपके breathing का rate बिलकुल normal है, around 12 to 13। और आप पूरी तरह से fit हैं। आपके सारे internal organs, heart, pancreas, lungs, liver, kidneys बिलकुल सही तरीके से perfectly काम कर रहे हैं। आप imagine करें कि आप अपने शरीर के अंदर देख रहे हैं। और आपके शरीर की एक-एक कोशिका आनंद में, health में, vibrate कर रही है। आपके सारे अंग से एक रोशनी निकल रही है, एक प्रकाश पुझ निकल रहा है। जो कि यह symbolize करता है कि आप पूरी तरह से fit हैं और healthy हैं। खुद को और देखना शुरू करें, आप इतने fit हैं कि हर कोई आपसे आपकी fitness का secret पूछता है। Times Magazine आपका interview ले रही है कि किस तरह से slim और fit रहा जाए। आपको कोई बीमारी नहीं है और आपकी personality charming और dynamic है। आप इस personality से जहां जाते हैं वहाँ vibration create करते हैं। वहाँ एक अपना अलग सा impression create करते हैं। 10 second तक इसको enjoy करते रहे। अब हम दूसरी imagination को अपने mind में लाएंगे। आप किसी ऐसे आदमी को देखें जो कि अमीर है और आप उसकी तरह बनना चाहते हैं। अब आप खुद को देखें। आपके mobile phone पर अभी अभी एक message आया है कि 10 करोड रुपे आपकी account में credit हो गए है। आप financially free हो चुके हैं और आप पैसे से जो भी चाहते हैं वो कर रहे हैं। For example, आप महगी कार में घूम रहे हैं। आप विदेशों में holidays पे जा रहे हैं। आप एक महगे से घर में रह रहे हैं। आप charity कर रहे हैं। और आप अपनी वो सारे सपने पूरे कर रहे हैं। जो कि आप अमीर बनने के बाद पूरा करना चाहते थे। ये देखो कि आपके सारे project successful हो रहे हैं। और आपको multiple source से पैसों की प्राप्ती हो रही है। जिस काम को आप कर रहे हैं। वहां भी आपका income तेजी से बढ़ता जा रहा है। मन में इस affirmation को पांच बार दोहराएं। कि my income is continuously increasing। मेरा income लगातार बढ़ता जा रहा है। मेरा income लगातार बढ़ता जा रहा है। माई income is continuously increasing। और अब आप देखें कि आप अपने बच्चों के अपने parents के उस सारे सपने पूरे कर रहे हैं। जो कि आप अमीर होने के बाद करना चाहते थे। इस आनंद को अपने हिर्दय में महसूस करते रहें। और मन ही मन यूनिवर्स को धन्यवाद दें। उसमें आपको सक्षम बनाया। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यूू। अगले दस सेकेंड तक इसी विजुलाइजेशन को विजुलाइस करते रहें। अब आप देखना शुरू करें कि आपके रिष्टे सुधरने लगे हैं। चाहे वो आपकी पत्नी या पती के साथ था, या वो आपके भाई या बहन के साथ है। या वो आपके बच्चों के साथ, या आपके माबाब के साथ है। आपके सारे रिष्टे अचानक से सुधरने लगे हैं। हर जगह आपको प्यार मिल रहा है, क्योंकि आप सब को प्यार से पेश आते हैं, आप अपने माबाप की बातों को अब डीपली समझ रहे हैं, और आपके माबाप भी आपको समझने लगे हैं, आप अपने बच्चों को स्पेस दे रहे हैं और फ्रीडम दे रहे हैं, आपके सारे रिष्टे अच्छे हो रहे हैं, आपके माबाप आपके साथ बैठ कर खाना खा रहे हैं, उसी टेबल पे आपके बच्चे भी आपके साथ हैं, आपका स्पाउज भी आपके साथ हैं, एक प आप इंजोय कर रहे हैं जो कि इस विश्व की सबसे बड़ी ब्लेसिंग है कि आपके रिष्टे अच्छे हों। आप देख रहे हैं कि आप अपनी मा की आँखों में एक खुशी देख रहे हैं। मा की आँखों में अपने लिए आशिरवात देख रहे हैं। आप अपनी बच्चों के आँखों में खुद के लिए प्रेम देख रहे हैं। और अपनी पत्नी की आँखों में, पती की आँखों में, खुद के लिए blessings और positive energy देख रहे हैं, आप सारे रिष्टों को enjoy करने लगे हैं, आपके रिष्टों में ना कोई conflict है, ना कोई लड़ाई है, है तो हसी मजाग, प्रेम और enjoyment, क्योंकि आप रिष्टों को अच्छा करना सीख चुके हैं, अपने हिर्दय में उठ रही समवेदनाओं को देखना शुरू करें, महसूस करना शुरू करें, और अब आप देख रहे हैं कि आप किसी surprise party में मैठे हैं, ये party आपके family members ने और आपके दोस्तों ने आपके बड़े के लिए दिया, कितना special हैं आप, इस speciality को feel करें, कितने important हैं आप उनके लिए, क्योंकि आप उनको उतना ही महत्व देते हैं, उतना ही importance देते हैं, enjoy करते रहें, इन समवेदनाओं को, इन feelings को, enjoy the feelings, enjoy the sensations, enjoy the imagery, जिस शक्ति को भी आप मानते हैं, God, परमेश्वर, अल्ला, उसको तहे दिल से धन्यवाद दे, अपना right hand, अपने heart के उपर रखें, और उन सारी समवेदनाओं को, फिर से महसूस करें, और दिल से परमेश्वर को धन्यवाद दे, वाह मेरे मालिक, क्या दिन है, मेरे रिष्टे इतने अच्छे हैं, मैं financially free हूँ, मेरा health इतना अच्छा है, मैंने अपने अंदर के डॉक्टर को, फिर से जाकरित कर लिया है, और अब आप, एक और image अपनी आँखों के सामने लाएं, आप ये देखें, कि आप अपने जॉब में या प्रोफेशन में बहुत ही जादा तरक्की कर रहे हैं, आप जिस भी काम को कर रहे हैं, उस काम की master बन चुके हैं, हर कोई आपके साथ काम करना चाहता है, चाहे आप कोई painting कर रहे हैं, या फिर आप कोई project को operate कर रहे हैं, आप अपनी काम की master हैं, आप अपने धंदे के माहिर खिलाडी बन चुके हैं, आप अपनी कंपनी में, होस्पिटल में, दुकान में या वर्क प्लेस में एक जीनियस हैं और कोई भी आपको निकाल नहीं सकता क्योंकि जो भी सैलरी आपको दी जा रही है आप उसका कई गुना ज़ादा वैल्यू लोगों को दे रहे हैं आप दिन प्रति दिन तरक्की कर रहे हैं अपने काम में, आपको और बड़े बड़े अवसर आ रहे हैं और ओपॉर्चनिटीज आपके लिए खुलती जा रही हैं और अब आप अपने काम को पूरे दिल से इन्जॉई कर रहे हैं हर दिन आपके लिए एक सेलिब्रेशन है क्योंकि आप अपने काम से जादू क्रीट करना या मैजिक क्रीट करना जानते हैं एक बार फिर से गौड को धन्यवाद दें कि उन्होंने आपको ये स्किल्स दीं कि आप अपने काम के माहिर खिलाड़ी बन जाओ उन्होंने आपको ये एक शमताई दीं जिससे की दुश्मन भी आपके काम की तारीफ करते हैं और अपने दिल में उठ रही समवेदनाओं को सेंसेशन्स को देखना शुरू करें इन्जॉय करना शुरू करें एक बार फिर से अपने आप को देखें कि आपका हेल्थ बहुत ही बढ़ियां हो चुका है। और हर कोई आप से वो सीक्रिट्स पूछ रहा है जिससे कि आप हेल्थी हो सकें। आप देखें कि आपके लिए पैसे के रोज नई नई अपॉर्चुनिटीज खुल रही हैं। आपको हर तरफ से पैसा आ रहा है और आपकी इंकम रोज बढ़ रही है। आपके रिष्टे बहतर हो रहे हैं और आप अपने रिष्टे को इंजॉई कर रहे हैं। हर कोई आपके साथ समय भी दाना चाहता है। और अब आप अपने करियर में इतने एक्सपर्ट हो चुके हैं कि आपको बहुत सारे पैसे मिली हैं। हर कोई आपके काम की तारीफ कर रहा है। हर कमपनी आपको डिमांड कर रही है। और आपका काम ऐसा बोल रहा है, और आपके काम का जादू सर चड़ के बोल रहा है, हर तरफ आपकी तारीफ है, हर तरफ आपके काम की धूम है. इन सारे सिंसेशन्स को और इमेजेज को एक साथ इंजॉय करें, और अपने हार्ट पे एक हाथ रख कर, देखें कि किस तरह से आपके हार्ट में अच्छी अच्छी भावनाओं की लहरें उठ रही हैं, और आप इन समवेदनाओं को इंजॉय करते जा रहे हैं. इन्जॉय मोर एंड मोर, मोर एंड मोर, मोर एंड मोर. इस विजॉलाइजेशन को आप रोज प्रैक्टिस करें, ताकि आप अपनी लाइफ में वो सारे एक्सपिरियंसेज एट्रैक्ट करें और क्रेट करें. जो एक्सपिरियंसेज आप चाहते हैं, और वो एक्सपिरियंसेज अपनी लाइफ से दूर भगाएं, जिनको कि आप पसंद नहीं करते हैं. मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद, दोनों हाथों को धीरे से अब आप अपनी आँखों के उपर ले जाएं, और जो ही आपको अच्छा लगे, धीरे से आप अपनी आँखें खोल सकते हैं. अगर आपको मेरा काम अच्छा लगा, तो आप मेरे चैनल के साथ जुड सकते हैं. थैंक यू, थैंक यू.